TCP24 की टीम ने पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी के करीबी मित्र केडी सिंह से खास बातचीत की। बातचीत के दौरान केडी सिंह ने अजीत जोगी के अनुभवों को साझा किया। उन्होंने जोगी के कार्यकाल के दौरान हुए कार्यों के बारे में भी जानकारी दी। उन्होंने जोगी के साथ बीते पलों को याद करते हुए कहा कि पहले ट्रेन दुर्ग से रायपुर रुकती थी, लेकिन हमने अजीत जोगी से सरस्वती नगर स्टेशन की मांग की थी, जिस पर जोगी ने स्टेशन का निर्माण करवाया था।
जोगी जी को मैं बहुत लंबे समय से जानता हूँ और मैं उनका बहुत निकटतम स्नेह पात्र कहें या सहयोगी कहें या जो भी आप कहें, मैं हमेशा उनको सर ही बोलता था। वो इसलिए कि एमएससीटी भोपाल से जब वो उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में गोल्ड मेडलिस्ट आए थे वो, उसके बाद रायपुर इंजीनियरिंग कॉलेज में वो एडहॉक लेक्चरर होकर के यहाँ पर कुछ दिन पढ़ा रहे थे। उसी दौरान वो <clears throat> यूपीएससी की तैयारी भी कर रहे थे। क्योंकि मैं भी रायपुर इंजीनियरिंग कॉलेज का छात्र रहा हूँ, उस नाते मेरा उनसे रिश्ता गुरु और शिष्य का था। हालांकि उन्होंने मुझे पढ़ाया नहीं, लेकिन मैं हम दोनों के बीच में जो मूल रिश्ता था वो गुरु और शिष्य का ही था और वो अंत तक रहा। उनकी जीवनी के बारे में जहाँ तक मैं जानता हूँ, जितनी निकटता से उनको, एग्जैक्ट डेट तो मैं बहुत सारे याद नहीं कर पाऊँगा, लेकिन वो मूलतः पेंड्रा रोड के निवासी थे, छत्तीसगढ़ के, ये तो आप जानते ही हैं। उनका एजुकेशन वो शुरू से throughout education point of view से टॉपर रहे। एमएससीटी भोपाल से उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बी किया, ग्रेजुएशन की, ग्रेजुएट इंजीनियर बने। उसके बाद रायपुर इंजीनियरिंग कॉलेज में कुछ दिन एडहॉक लेक्चरर रहे। यहीं उनके बड़े भाई प्रोफेसर एस आर जोगी जो थे, प्रोफेसर थे, उन्हीं के साथ रह कर के वो यूपीएससी की तैयारी की। यहाँ से के बाद वो यूपीएससी में आईपीएस में सिलेक्शन हुआ और उस वक्त मध्य प्रदेश से, जहाँ तक मैं जानता हूँ, मध्य प्रदेश में वो टॉप कर किए थे। हालांकि वो ट्राइबल थे और वो रिजर्वेशन का वो लाभ ले सकते थे, पर उन्होंने कभी लिया नहीं। और वो टॉप करने के बाद यहाँ रायपुर इंजीनियरिंग कॉलेज से लेक्चरशिप छोड़ करके वो आईपीएस ज्वाइन किया और इंदौर के एडिशनल एसपी रहे। ये एग्जैक्ट डेट तो मैं नहीं कर सकता, आई थिंक 63 में वो पास आउट हुए, उसके बाद की घटना है, घटनाक्रम है, है ये। और कहीं लिखा होगा, पर अब थोड़ा सा उनके डेथ से मैं अपसेट भी हूँ, मैं तो मेमोरी मेरी थोड़ी सी। तो इंदौर के एडिशनल एसपी रहे। उसके बाद आईपीएस आईएएस में उनका सिलेक्शन हुआ। जबलपुर में सबसे पहले एज एसडीओ वो ज्वाइन किया आईएएस, उसके बाद सीधी कलेक्टर रहे। एट दैट टाइम ये अर्जुन सिंह जी थे, वो विधायक थे, नेता, तो वो उनसे उनके बड़े अच्छे संबंध वही बन गए थे सीधी में ही। सीधी के बाद वो शहडोल कलेक्टर बने और शहडोल कलेक्टर बनने के बाद वो 77 में रायपुर कलेक्टर बने। उस वक्त आज का जो रायपुर संभाग है पूरा, ये जो बलौदा बाज़ार, आपका भाटा, ये धमतरी, ये सब सब एक ही ज़िला था। रायपुर सबसे बड़ा ज़िला था और इस वक्त 20 विधानसभा क्षेत्र थे। तो रायपुर कॉलेज कलेक्टर जब बने, ये उस समय जनता पार्टी का राज्य था और जहाँ तक मैं जानता हूँ उनको मेघा वाले यहाँ फॉरेस्ट मिनिस्टर थे मध्य प्रदेश के जनता पार्टी रीजन में, वो उनको लेकर आए थे। और जब बहन he was collector, तो हम चूँकि इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ रहे थे, छात्र नेता थे, तो उनका स्वाभाविक लगाव हमारे रायपुर इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रति था। और चूँकि मैं वहाँ का स्टूडेंट लीडर था, उस वजह से मेरी उनसे निकटता और बढ़ती चली गई। और निकटता बढ़ने का एक बहुत बड़ा कारण हमारी माता के समान भाभी थी। वो हम लोग बच्चे कभी भी बंगले में जाएं तो जानते थे कि ये हॉस्टल वगैरह में रहने वाले लड़के हैं, तो थोड़ा सा हम लोगों को नाश्ता पानी ये सब की व्यवस्था वहाँ हो तो थोड़ा स्वाभाविक है एक लगाव होता था, क्योंकि बी आर हम लोग छात्र ही थे। सेवेंटी नाइन एटी में मैं यहाँ पर रायपुर इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रेसिडेंट बना। उस वक्त वो कलेक्टर थे और छोटे छोटे भी कार्यक्रम होते थे, मैं हम लोग जाते थे उनको मिलाने के लिए, बुलाने के लिए, तो वो मैंने ऐसा लगता था जैसे वो हमारे यहाँ जाने के लिए बिल्कुल कॉलेज में आने के लिए ललायत रहते थे। एक छोटी सी घटना बता देता हूँ। हमारे कॉलेज में फन फेयर होता है, हर साल होती थी और उस वक्त हुआ, उसमें बच्चे वगैरह कुछ बनाते हैं और गेस्ट वगैरह खाते हैं, फन फेयर जिसको कहते हैं। तो सबके विचार ये हुआ कि सर को नहीं बुलाने के बजाय भाभी को इस बार बुलाया जाए। तो हम लोग जाके उनसे मिले, उनका सर भाभी को हमको बुलाना है, फन फेयर है। तो हंसने लगे, बोले अच्छा कलेक्टर मैं हूँ और बुला मेरी पत्नी को रहे हो तुम लोग। तो उन्होंने कहा सर हम लोग तो ऐसे, तो भाभी आई, तो पीछे पीछे वो भी आए और आते ही कॉलेज में जैसे आए हंसते हुए बोले, बोले देखो ये लोग लड़के बदमाशी करते हैं, मेरी बीवी को बुलाते हैं और हमको छोड़ देते हैं, भाई मैं भी पीछे पीछे आ गया हूँ। तो ऐसा उनका स्नेह था हम लोगों के प्रति। और उनके बारे में तो फिर कलेक्टर बने यहाँ, यहाँ के बाद फिर इंदौर कलेक्टर रहे। और मैं एक बात और बता देता हूँ आपको, इंदौर कलेक्टर होने रहने के बाद उनका ट्रांसफ़र हो गया था भोपाल में। ये दूध दुग्ध फेडरेशन जो थी, दुग्ध महासंघ, मध्य प्रदेश दुग्ध महासंघ, उसमें एमडी बनकर उनका हो गया था ट्रांसफ़र। और संजोग ऐसा था कि उस दिन मैं भी भोपाल में था और मैं उसी दिन उनसे बात किया कि सर मैं आया हूँ, आपके पास आना चाहता हूँ। तो बोले मेरा तो ट्रांसफ़र हो गया भोपाल, मैं केडी तुम वहीं रुको, मैं भोपाल में ही हूँ। तो भोपाल आए और उसी दिन ज्वाइन किया उन्होंने। और उनके साले जो हैं वो भी आए हुए थे, तो हम तीनों बैठ कर के ऑफिस में कॉफ़ी पिया। और हमको पटना जाना था, चूँकि हमारे बच्चे का मिसेस वगैरह वहीं थी, तो मैं बोला सर मैं पटना जा रहा हूँ और मैं लौट के आता हूँ तो मिलता हूँ। बोले ठीक है तुम वहाँ चले जाओ, हम इंदौर से आ जाते हैं, यहाँ ज्वाइन करेंगे फिर मिलेंगे। मैं पटना रेलवे स्टेशन पर जब मैं उतरा, यानी दूसरे दिन की बात है, तो मैंने अखबार में मैं पढ़ा कि अजीत जोगी राज्यसभा के मेंबर के लिए कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में नॉमिनेट हो गए हैं। और उनके संबंध जोगी जी जी के राजीव जी से बन गए थे। वो जब बहन ही वाज कलेक्टर, तो वो कौश पुरुषोत्तम कौशिक जी यहाँ के मंत्री हुआ करते थे, उनके का एक विशेष उनसे आग्रह था कि जब वो आए राजीव जी प्लेन चला करके, तो आप पर्सनली उनका दोपहर में अटेंड कीजिए। तो वो जाते थे, उस वैसे भी संबंध था। और अर्जुन सिंह जी से भी जो, जोगी जी का एक बहुत लंबा संपर्क रहा, तो वो एकाएक कार्यक्रम बना और वो राज्यसभा के मेंबर बन गए। उसके बाद राजनीति में आ गए। उसके बाद जब राजनीति में आए तो मेरा उनका एसोसिएशन वो गुरु शिष्य से बदल करके राजनीतिक कार्य को उनके बाद तो हमारा पॉलिटिकल उनका बड़ा संबंध रहा। यहाँ तक कि मैं भोपाल जब गया तो एज ए जर्नलिस्ट, तो उनके मध्य प्रदेश के जितने कार्यक्रम होते थे या जो भी हो, होता था, लोग हमसे पूछने आते थे कि भाई कब आ रहे हैं, क्या नहीं आ रहे हैं। और मेरे मोमेंट से वो अंदाज लगा लेते थे कि क्या कहते हैं, जोगी जी का ये कार्यक्रम होगा। बहुत निकटतम संबंध रहे। और फिर तो अब पॉलिटिकली क्या बताएं, प्रवक्ता भी बने, सब बने, वो तो सब it is on record. मेरा नाम कृष्णदेव सिंह है, लोग मुझे केडी सिंह के नाम से जानते हैं। मैं तो कांग्रेस का कार्यकर्ता रहा, सतहत्तर से कांग्रेस पार्टी में हूँ और अभी भी हूँ। जोगी जी का और अर्जुन सिंह जी का बड़ा स्नेह पात्र रहा हूँ और युवक कांग्रेस में भी रहा, फिर एन एस उसमें भी रहा, प्रदेश कांग्रेस कमेटी में भी रहा। पेशे से पत्रकार हूँ, अभी भी कांग्रेस में हूँ। ये जब छात्र नेता हम लोग हुआ करते थे तो अजीत जोगी छात्र नेताओं के बड़ा प्रिय कलेक्टर थे उस वक्त, छात्र नेताओं के बीच में बड़े। और ये वो दौर था जब छात्र नेता जो है सामाजिक बात हो, चाहे पब्लिक इश्यूज हो, चाहे कॉलेज का विषय हो, उससे सब काफ़ी संघर्षशील हुआ करते थे, बड़े-बड़े आंदोलन हुए। आपको मैं रायपुर इंजीनियरिंग कॉलेज से संबंधित दो तीन बात बता देता हूँ। जब when I was president, वो <clears throat> हमारे शपथ ग्रहण समारोह में भी आए, मुख्य अतिथि वही थे, उनके सम तो आए।
तो हम लोगों ने मांग रखी थी उस वक्त, मुख्य रूप से तीन मांग थी। एक तो ये था कि हम उस वक्त हॉस्टल नहीं थे हमारे इंजीनियरिंग कॉलेज में, तीन ही हॉस्टल थे एबीसी। तो हॉस्टल के हमको बहुत प्रॉब्लम थी, बाहर और सीट बढ़ गई तो हॉस्टल की ज़रूरत थी। फिर ए, हमारा बुक बैंक इंजीनियरिंग कॉलेज में चालू हुआ था, उसमें ज़्यादा कॉपियाँ किताबें नहीं थी। फिर हम लोगों को सब्सिडाइज वो कॉपी किताब वगैरह मिलनी चाहिए, नहीं मिल रही थी, तो वो था। और एक मेजर प्रॉब्लम इसके अतिरिक्त ये था कि रायपुर में इस कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज में इसका जो वन थर्ड स्ट्रेंथ थी वो भिलाई की थी। तो भिलाई से हम लोग, हम भी भिलाई के थे, तो भिलाई शनिवार को हम लोग यहाँ चले जाएं और मंडे को वहाँ से आएँ। तो सुबह सुबह जो वहाँ ये जेडी आती थी उसको रोक करके हमको उतरना पड़ता था। और जाना हो जाना, यहाँ ट्रेन चेन की पुलिंग बहुत होती थी जो अभी सरस्वती नगर रेलवे स्टेशन है। तो इसके लिए हम लोगों ने आंदोलन जब किया तो वो उन्होंने व्यक्तिगत रूप से जब हम लोग ट्रेन के लिए रेलवे लाइन और ये सब ब्लॉक किया तो व्यक्तिगत रुचि लेकर के, और डीआरएम थे कलेक्टर, उन्होंने उस समय बिलासपुर के मिस्टर दुबे, उनसे बात करके स्टेट गवर्नमेंट से रेलवे में बात करके इन्होंने ये फ्लैग स्टेशन भी बनवाया। ये जो अभी एनआईटी में हॉस्टल्स देख रहे होंगे, एक लड़कियों का एक लड़कों का जो बड़े बड़े बने हैं, ये भी हम लोगों की मांग थी और हमारे ही कार्यकाल में उनके विशेष इसमें से योगदान रहा। हम लोगों का एक डेलीगेशन उन्होंने भिजवाया और भोपाल जा कर के हम लोग उससे हम सेक्रेटरी से मिले और डायरेक्टर से मिले, तो ये सब सब सेंक्शन करवाया था उन्होंने। ये जो फ्लैग स्टेशन बना रेलवे स्टेशन, इसका नामाकरण भी मीटिंग हुई थी, दुबे जी के आए थे यहाँ रायपुर, तो नाम की बात हुई इसमें सब, तो नाम भी हमारा ही दिया हुआ है, उन्हीं के, उन्हीं की प्रेरणा से उन्होंने कहा कि भाई इसका नाम सरस्वती नगर रखा जाए। हमने कहा सर बिल्कुल ठीक रहेगा। तो सरस्वती नगर ना रेलवे स्टेशन भी एक तरह से जो नाम है वो उसी कारण पड़ा, उन्हीं के कार्यकाल में ये सब हुआ। और ऐसे बहुत सारे काम उन्होंने किए छात्र लोगों के, उस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट का और ये सब थी, तो टैक्सी वगैरह से मैंने he was most popular collector at in Raipur and Indore also. और मैं समझता हूँ राजनीति के क्षेत्र में भी काफ़ी पॉपुलर रहे और उनकी बहुत सारी उपलब्धियाँ हैं। आज ये जो छत्तीसगढ़ दिख रहा है बीस साल में, इसका फाउंडेशन और उनकी सोच ये उनकी थी। इवन राजधानी जी जो बन रहा है, एक बीइंग ए इंजीनियर वो पर्सनली इन चीज़ों को समझते थे और वो कई चीज़ें डिस्कस करके उन्होंने निर्णय लिए जो आज उसका उसका क्रियान्वयन हो रहा है। मेजर आप कह सकते हैं कि उस समय जो उनकी थॉट थी, उनकी जो सोच थी, उसका क्रियान्वयन अभी लोगों ने किया है, चाहे वो बीजेपी का कार्यकाल हो या फिर कांग्रेस का कार्यकाल। तो इस दृष्टि से तो बड़ा योगदान है उनका। निजी तौर से तो मैं, मेरी निजी क्षति है, क्या कह सकता हूँ, चूँकि मैं अभी दो तारीख तक निकल नहीं सकता, ये मेरी और दूसरी समस्या है।
TCP24 News के लिए वीडियो जर्नलिस्ट हितेश देवांगन के साथ अंकित बिसेन की रिपोर्ट।